यहाँ पर लेकर आ गए हैं आपके लिए पूरा का पूरा भौतिक विज्ञान कक्षा बारह का, जो आपके ardhvaarshik Pariksha हो रही है ना, उसका मैं पूरा का पूरा सोल्यूशन यहाँ पर करवाने वाला हूँ। सभी लोग क्या करेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कमेंट्स का भी ज़रूर कर देंगे। साथ ही साथ आप सभी लोग बेल आइकन को ज़रूर दबा लेंगे और हमारे द्वारा जो वीडियो दी जा रही है ना, इसका आप रिस्पॉन्स ज़रूर बताइएगा कि सर यहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, ठीक है ना। तो सभी लोग एक बार क्या करेंगे, वीडियो को शेयर कर देंगे और अपने मित्रों तक इसको फैला देंगे, ठीक है ना। चलिए अब देखिए, समय तीन घंटा, तीन घंटा पंद्रह मिनट आपको दिया जाएगा। शुरू के जो पंद्रह मिनट होते हैं आपके लिए प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिए जाते हैं, ठीक। कक्षा बारह भौतिक विज्ञान की बात करेंगे तो यहाँ पर पूर्णांक सत्तर नंबर का आपके लिए होगा। सभी प्रश्न आपके लिए करना अनिवार्य होंगे। दिए गए प्रश्नों में सही उत्तर आपको लिखना है, ठीक है ना। और मैं आपको बता दूं, जो कक्षा बारह वाले हमारे बच्चे हैं ना, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से यहाँ पर पढ़ाई कराई जाएगी। तो आप लोग बिल्कुल घबराइएगा मत, क्योंकि ये आपके लिए ही इतनी सारी मेहनत की जा रही है, ठीक है ना। बहुविकल्पी प्रश्न की बात करेंगे, ठीक है ना। तो आठ कूलाम, देखिए पहला प्रश्न आपके लिए यही दे रखा है, मैं थोड़ा सॉल्व करके भी इसको बताऊंगा कि आप लोग कैसे करेंगे। क्वेश्चन पहला देखिए क्या दे रखा है। क्वेश्चन दे रखा है आठ कूलाम ऋण आवेश में विद्यमान इलेक्ट्रॉनों की संख्या, यानी यन का मान पूछ रहा है, यन का मान पूछ रहा है। और किसका मान दे रखा है, सी, यानी कूलाम, यानी कि जो, जो आवेश का मान दे रखा है, क्यू का मान दे रखा है, कितना दे रखा है, कितना दे रखा है यहाँ पर आठ कूलाम दे रखा है, कितना दे रखा है, आठ कूलाम दे रखा है। और आप लोग फार्मूला जानते हैं, क्यू बराबर एन इंटू ई। ई क्या है, ई क्या है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश, यानी one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, जो कि निगेटिव है, ये आपका निगेटिव हो जाएगा, तो आप लोग समझ लीजिए इसको, ठीक है ना। तो क्यू का मान कितना दे रखा है, आठ, और एन का मान हमें निकालना है, और ई का मान कितना दे रखा है, one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, ठीक है ना। अब इसको हम डिवाइड करेंगे, यहाँ पर एट अपान ये नीचे आएगा तो one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा बराबर हम क्या कर दें एन। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत आपको यहाँ से नहीं होगी, ठीक है ना। अब देखिए इतनी चीज़ आपको मालूम हो गई, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व करेंगे, एक दशमलव को हटाएंगे और इसको ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा सोलह, और इस माइनस उन्नीस को ऊपर ले जाएंगे तो प्लस उन्नीस हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। और सोलह पंचे कितना होता है, अस्सी होता है, तो पाँच बार इसको डिवाइड करेंगे तो एन बराबर कितना हो जाएगा, फाइव इंटू टेन की पावर नाइनटीन। आपको संख्या में आएगी, नंबर में आएगी, इसका मात्रक कुछ नहीं होता है, ठीक है ना। तो समझ में आया इसका सोल्यूशन। तो इसका आंसर आप लोग देखिए कौन सा आंसर सही होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फाइव इंटू टेन की पावर नाइनटीन, ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा। समझ में आया पहला क्वेश्चन आपके लिए, ठीक है ना।
और इसी तरीके से सारे प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। देखिए, एक बंद पृष्ठ के भीतर मान लीजिए कोई वैद्युत द्विध्रुव स्थित है तो पृष्ठ, बंद पृष्ठ के निर्गत कुल वैद्युत फ्लक्स कितना होगा? अगर हम मान लीजिए क्या है, कोई हमारे पास बंद बंद पृष्ठ है, मान लीजिए हमारे पास क्या एक डिब्बा है, चौकोर टाइप का डिब्बा है, इसके अंदर हमने वैद्युत द्विध्रुव रख दिए। वैद्युत द्विध्रुव का मतलब क्या होता है? एक प्लस आवेश रख दिया, हमने एक निगेटिव आवेश रख दिया, ठीक। अब ये कह रहा है कि इससे एन वैद्युत द्विध्रुव माने बहुत सारे वैद्युत द्विध्रुव आपके स्थित हैं, यानी बहुत सारे प्लस आवेश स्थित हैं, बहुत सारे माइनस आवेश स्थित हैं, ठीक। अब ये कह क्या रहा है कि इस बंद पृष्ठ से निर्गत कुल वैद्युत फ्लक्स कितना होगा, तो इससे बताइए, इससे जो निर्गत वैद्युत फ्लक्स होगा आप ही बताइए कितना होगा। तो कितना हो जाएगा यहाँ पर? जीरो, शून्य हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा, ठीक। तो आपको लगा शून्य हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए, एक गोलाकार चालक की त्रिज्या 9 मीटर है, कितना है? 9 मीटर है, तो वैद्युत धारिता कितनी हो जाएगी? क्या हो जाएगी? वैद्युत धारिता कितनी हो जाएगी, ठीक। तो त्रिज्या कितना दे रखा है? 9 मीटर दे रखा है, गोलाकार त्रिज्या है, ठीक। तो और यहाँ पे जो इसकी धारिता हो जाएगी क्या हो जाएगी आपको निकालना है, तो इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ क्या हो जाएगा, टेन की पावर माइनस नाइन फैराड। कितना हो जाएगा? टेन की पावर माइनस नाइन फैराड, ठीक। अब ये कैसे आया मैं आपको थोड़ा अच्छी तरीके से बताना चाहता हूँ। ये आपका वैद्युत धारिता वाले चैप्टर से, तो आप लोग वहाँ से देखें तो आपको वहाँ का आंसर मिल जाएगा, ठीक है ना। और ध्यान दीजिएगा अगला क्वेश्चन, वस्तु की अपेक्षा बड़ा आभासी प्रतिबिंब बनने वाला दर्पण कौन है? वस्तु की अपेक्षा बड़ा आभासी प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण कौन सा है? तो आप सभी बताएंगे, जो आपके गाड़ी होती है ना, जो आपकी गाड़ियाँ या बाइक लगी होती है, उसमें कौन सा दर्पण लगा होता है? उसमें उत्तल दर्पण लगा हो, देखेंगे आप इसे उठा रहेगा हल्का, ठीक। और जो हमारा अवतल दर्पण होता है वो बड़ा चित्र बनाता है हमेशा, ठीक है ना। जिससे आपको अपना दांत देखना है तो आप अवतल दर्पण लेंगे तो आपका दांत बहुत बड़े बड़े दिखाएंगे, ठीक है ना। तो उस समय क्या होता है, अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, ठीक। तो किसका? अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। तो दो लेंस की, दो लेंस जिनकी शक्तियां चार डायोप्टर हैं, संपर्क में रखे संयुक्त लेंस की फोकस दूरी पूछ रहा है। तो आप सब लोग समझ लीजिए, P बराबर शक्ति, P बराबर क्या होता है, P बराबर क्या होता है, वन अपान एफ। अगर ये मीटर में होगा तब, और अगर ये सेंटीमीटर में होगा तो सौ अपान एफ होगा। आप लोग को मालूम है कि नहीं मालूम है? ये किस में होगा? सेंटीमीटर में होगा। ये कह का रहा है कि हमें P1 दे रखा है, P1 कितना दे रखा है, फोर डायोप्टर, और P2 हमें कितना दे रखा है, माइनस टू डायोप्टर।
ठीक, तो ये आपको टोटल पहले P का मान निकालना होगा कि टोटल P कितना हो जाएगा, P बराबर क्या हो जाएगा, P1 one plus P two, ठीक, यानी फोर माइनस टू कितना हो जाएगा यहाँ पर, यानी टू डायोप्टर आपका हो जाएगा। P बराबर कितना हो जाएगा, टू डायोप्टर आपका हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर P बराबर टू डायोप्टर होगा और, और ध्यान दीजिएगा, फिर यहाँ से हम क्या निकालेंगे, यहाँ पर रखेंगे तो टू बराबर क्या हो जाएगा, हमें देखिए आंसर किसमें दिया है, सेंटीमीटर में दे रखा है और मीटर में भी दे रखा है, तो दोनों में निकालेंगे। यहाँ पे देखिए दोनों में निकालेंगे तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा कि हम यहाँ पर कैसे निकालने वाले हैं, ठीक है ना। तो सबको समझ में आना चाहिए, ठीक है ना। जितने बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं सबको समझ में आना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक बच्चे को समझ में आया एक बच्चे को नहीं समझ में आया, ठीक है ना। तो सबको समझ में आना चाहिए यहाँ पर, ठीक। तो टू बराबर क्या हो जाएगा, अगर सेंटीमीटर में निकालेंगे तो सौ अपान यफ, अब यह इस एफ को यहाँ पे ले जाएंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा एफ, क्योंकि फोकस दूरी निकालना है, सौ बटे दो, ये किस में होगा सेंटीमीटर में, तो निकालेंगे तो कितना आ जाएगा पचास सेंटीमीटर, कितना पचास सेंटीमीटर। अगर हम मीटर में ही निकालें तो यह बराबर कितना हो जाएगा एक बटे दो मीटर, यानी कि पॉइंट फाइव मीटर, ठीक। ये आपके लिए हो जाएगा। समझ में आया? समझ में आया तो आंसर किसमें सेंटीमीटर में दे रखा है, कितना पचास सेंटीमीटर, ठीक, कितना पचास सेंटीमीटर। तो इस तरीके से आपके सारे प्रश्नों को सॉल्व करना है और अच्छी तरीके से समझना भी है। सभी लोग, जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हैं, हमारे बच्चे, सभी को यहाँ पर देखना है, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो सभी लोग क्या करेंगे, अगले क्वेश्चन को पढ़ेंगे जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन क्या कर रहा है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है ना। क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा एवं सूत्र लिखिए, ठीक। तो सभी लोग आप चैप्टर में पढ़े होंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो अगर यहाँ पर देखा जाए तो जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है ई बराबर कितना होता है, सभी लोग बताएंगे जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, क्योंकि बहुत सारा सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई बराबर कितनी होती है, one upon four pi epsilon naught into Q upon R square. सभी लोग जानते हैं कि नहीं जानते हैं। और इसका दो फार्मूले और आते हैं, एक अक्षीय स्थिति में आता है, जब अक्षीय में आएगा, अक्षीय में आएगा तो यहाँ पर कितना होता है, कितना होता है, ई बराबर कितना हो जाएगा तब one upon four pi epsilon naught टू क्यू अपान आर का क्यूब, ठीक, क्या हो जाएगा? टू पी अपान आर का क्यूब, टू क्यू नहीं होगा, यहाँ पर पी अपान आर का स्क्वायर होगा, ठीक है ना। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर क्यू होगा, यहाँ पर क्यू ही होगा, लेकिन यहाँ पर टू पी अपान आर का क्यूब, क्योंकि द्विध्रुव यहाँ पर लिया जाएगा, ठीक। अगर यही निरक्षीय स्थिति में लिया जाएगा तो one upon four pi epsilon naught into two P upon R का स्क्वायर, या यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू नहीं होगा, पी अपान आर का क्यूब कितना होगा मेरे प्यारे बच्चा लोग, पी अपान आर का क्यूब आपका हो जाएगा, ठीक। तो ये अक्षीय स्थिति में होगा और ये निरक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी वैद्युत द्विध्रुव के द्वारा, ठीक। इसको आप लोग लिख लीजिएगा। वैद्युत धारिता की परिभाषा और सूत्र लिखिए। तो वैद्युत वैद्युत ध्रुव परिभाषा क्या होती है, ध्यान दीजिएगा, वैद्युत धारिता की परिभाषा और सूत्र पूछ रहा है, ठीक। तो वैद्युत धारिता की परिभाषा क्या होती है, सभी लोग बताएंगे वैद्युत धारिता की परिभाषा क्या होती है। क्यू बराबर क्या होता है, सी वी होता है, या सी बराबर क्यू बाई वी होता है, ठीक। क्या होता है, सी बराबर क्यू बाई वी होता है। तो परिभाषा आप इसी से बना सकते हैं। किसी चालक में उपस्थित आवेश की मात्रा और उसमें विभिन्न उत्पन्न विभव को क्या कहेंगे, उस, उस चालक की उसकी धारिता कहेंगे, ठीक। समझ में आया। विभव प्रवणता किसे कहते हैं या विभव प्रवणता किसे कहते हैं, तो वोल्टेज, ठीक है ना, यहाँ पर विभव प्रवणता जो होती है क्या होती है, delta V upon delta X, ठीक, ये आपकी होती है विभव प्रवणता, आपको निकाल लेना है। एक माइक्रोफैराड के चार संधारित्र किस प्रकार जोड़ने पर तुल्य धारिता एक माइक्रोफैराड होगी, चित्र द्वारा समझाइए, ठीक। तो आपके पास ध्यान दीजिएगा, चार आपके पास कैपेसिटर है, उनकी जो रेटिंग है कितना दे रखा है, एक माइक्रोफैराड चारों की। तो आप इसमें निकालेंगे कि इसको हम किस प्रकार जोड़ेंगे कि इसकी धारिता जो होगी तुल्य धारिता होगी, एक माइक्रोफैराड ही होगी। पहले इसको हम किसमें चेंज करेंगे, ध्यान दीजिएगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, तो आप लोग इसको करने का प्रयास करें कि कैसे होगा, ठीक। हमारे पास चार कैपेसिटर है, मान लीजिए C one, C two, C three और सी फोर, चारों की जो रेटिंग है कितना दे रखा है, एक माइक्रोफैराड दे रखा है, ठीक। पहले इसको हम समांतर में जोड़ेंगे, तो यानी ध्यान दीजिएगा, एक यहाँ जोड़ दिया, एक यहाँ जोड़ दिया, एक यहाँ जोड़ दिया, एक यहाँ जोड़ दिया, ठीक, ए और बी, ठीक, यानी C one, C two, C three, C four, ठीक। यानी अब इसको अगर श्रेणी में जोड़ते हैं, समांतर में जोड़ते हैं, तो इसके लिए फार्मूला क्या होता है, अगर हम कैपेसिटर में इसको हम समांतर में जोड़ेंगे तो इसके लिए फार्मूला क्या होगा, सभी लोग बताएंगे क्या होगा। One upon C one plus one upon C two plus one upon C three plus one upon C four या बराबर वन अपान सी, ठीक, टोटल आपको यही निकालना है। तो क्या हो जाएगा, वन अपान सी बराबर वन अपान एक प्लस वन अपान एक प्लस वन अपान एक प्लस वन अपान एक, ठीक, ये आपके लिए हो जाएगा। तो यहाँ पर टोटल क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, अगर इसको हम किसमें जोड़ें, इसको हम अगर समांतर में जोड़ेंगे तो कितना होगा, ठीक है ना, कितना होगा, यानी कितना हो जाएगा वन अपान, यानी फोर अपान वन, यानी कि क्या हो जाएगा सी बराबर फोर माइक्रोफैराड, ठीक, कितना हो जाएगा फोर माइक्रोफैराड, ठीक। पूछ क्या रहा है उसकी धारिता कितनी हो जाए, कितनी हो जाए, एक माइक्रोफैराड हो जाए, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा चार संधारित्र आपकी। अब इसको हम किसमें जोड़ेंगे, समांतर में जोड़ेंगे, यानी कि एक यहाँ पर जोड़ दें, ठीक, उसके बाद एक यहाँ पर जोड़ दें, एक यहाँ पर जोड़ दें और एक यहाँ पर जोड़ दें, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, अगर यहाँ पर हम इसको समझना चाहें तो अभी मैंने किसमें जोड़ा था, अभी मैंने श्रेणी में जोड़ा था, अब मैं किसमें जोड़ा हूँ, समांतर में जोड़ रहा हूँ, ठीक। चारों को जोड़ करके यहाँ से भी निकाल लीजिए, तो इसमें सब में एक एक है, तो जोड़ेंगे तो सी बराबर क्या होता है, C one plus C two plus C three plus C four, ठीक है ना। यहाँ क्या जाएगा फोर माइक्रोफैराड इसमें भी होगी। तो आपको बताना है कि धारिता कितनी हो, एक माइक्रोफैराड। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपको यहाँ पर फोर माइक्रोफैराड कर लेना है। कितना, फोर माइक्रोफैराड। श्रेणी में जोड़ रहे हैं तब भी, समांतर में जोड़ रहे हैं तब भी आएगी कितना, फोर माइक्रोफैराड ही आएगी, अगर सभी की रेटिंग समान है, एक माइक्रोफैराड है और चार लगे हैं तब, ठीक। किसी भी कंडीशन में कितना आएगी, चार माइक्रोफैराड ही आएगी, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आपके लिए। पूर्ण आंतरिक, एक किसी चालक की तार की लंबाई दोगुनी कर दी जाए तो प्रतिरोध कितने गुना हो जाएगा। अगर चालक की, किसी चालक तार की लंबाई खींचकर दोगुनी कर दी जाए तो उसका जो क्या कर रहा है, उसका प्रतिरोध कितना गुना हो जाएगा, ये आपको बताना है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन का मतलब क्या होता है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन का मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए किसी आंतरिक परावर्तन का पूरा, पूर्ण परावर्तन की बात नहीं कर रहा, आंतरिक परावर्तन। जैसे मान लीजिए हमारा क्या है, वायु है, ठीक, ये हमारा क्या है, कांच है, ठीक। हम क्या कर रहे हैं, एक प्रकाश हम यहाँ से क्या कर रहे हैं, भेज रहे हैं बाहर। तो जब ये क्या होगा, जब ये क्या होगा, यहाँ बाहर निकलेगा तो अभिलंब से क्या हो जाएगा, दूर हटेगा, यानी इसको हम बढ़ाते चले जाएंगे तो एक कंडीशन ऐसी आएगी कि वे उसी मार्ग में ही वापस लौट आएगा, ठीक। तो इस कंडीशन को ही हम क्या कहेंगे, पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहेंगे, ठीक है ना। चलिए, किसी गोली अगर परावर्तन की बात कर रहा है, ये अपवर्तन की बात, अपवर्तन में क्या होता है कि जैसे यहाँ से कोई किरण निकली पुनः दूसरे मार्ग में चली गई, ठीक है ना, अपवर्तित होकर के। लेकिन परावर्तन में क्या होता है, उसी मार्ग में वापस लौट आती है, ठीक। चलिए, पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है? और किसी गोली उत्तल पृष्ठ पर प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र लिखिए। वर्ण विक्षेपण या परिक्षेपण क्या है ये आपको बताना है। दूरदृष्टि से निवारण हेतु किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है या किस उम्र के व्यक्तियों को होता है, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन क्या है, किसी गोली उत्तल पृष्ठ का पर प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र आपको लिखना है। वर्ण विक्षेपण या परिक्षेपण क्या है? वर्ण विक्षेपण क्या होता है मैं आपको बता दूं थोड़ा कि इसमें क्या होता है कि जैसे आपको अवरक्त की जो सूर्य के प्रकाश है ना, वो किसी प्रिज्म से गुजारते हैं तो वो क्या होती है, सात रंगों में विभक्त हो जाती है, ठीक। और दूरदृष्टि के निवारण हेतु तो किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है, यह किस उम्र में व्यक्तियों को होता है। तरंगार्घ किसे कहते हैं ये आपको बताना है। किरचॉफ का द्वितीय नियम आपको लिखना है, ठीक है ना। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। वैद्युत स्थितिज ऊर्जा की परिभाषा लिखिए। तीन आवेशों Q1, Q2 व Q3 को आर भुजा वाले समबाहु त्रिभुज के कोनों पर स्थित है। इस निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा ज्ञात कीजिए, ठीक। वान डी ग्राफ जनित्र का सचित्र वर्णन आपको करना है, ठीक। समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का सूत्र व्युत्पन्न कीजिए, ठीक। अगला क्वेश्चन, अनओमीय परिपथ को उदाहरण सहित समझाइए, ठीक है ना। और एक चालक में 6.4 एम्पियर की वैद्युत धारा प्रवाहित होती है। यदि चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या आठ इंटू दस की बात चौबीस प्रति मीटर है तो उनका अनुगमन वेग ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत लिखिए, ठीक है ना। तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का सचित्र वर्णन कीजिए तथा अववर्धन क्षमता का सूत्र लिखिए, ठीक है ना। लेंस मेकर सूत्र यानी वन अपान एफ बराबर N minus one, one upon R one minus one upon R two को निगमित कीजिए, ठीक है ना। एक प्रकाश किरण अपवर्तनांक अंडर रूट टू वाले प्रिज्म में से न्यूनतम विचलन कोण पर अपवर्तित होती है। यदि आपतन कोण अपवर्तन कोण का दोगुना हो तो प्रिज्म कोण ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। दो तरंगों की तीव्रताओं का अनुपात पच्चीस अनुपात सोलह है, उनके आयामों का अनुपात क्या है। दोनों तरंगों के व्यतिकरण के पश्चात महत्तम तथा न्यूनतम तीव्रताओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मुक्त इलेक्ट्रॉन मॉडल क्या है, इसके आधार पर ओम का नियम सिद्ध कीजिए। किसी वैद्युत ध्रुव के कारण इसकी अक्ष पर स्थित किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए सूत्र व्याप्त कीजिए। किसी वैद्युत परिपथ में तीन एम्पियर की धारा पाँच मिनट तक प्रवाहित करने में बारह सौ जूल कार्य करना पड़ता है, तो परिपथ के स्रोत का विद्युत वाहक बल ज्ञात कीजिए, ठीक।
प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक एन बराबर sine A plus delta M upon two upon sine A by two सूत्र निगमित कीजिए। फ्रिंज की चौड़ाई का सूत्र आपका डब्ल्यू बराबर डी लैम्डा अपान डी प्राप्त कीजिए। अथवा एक पारदर्शी माध्यम का ध्रुवण कोण साठ है तो माध्यम का अपवर्तनांक तथा अपवर्तन कोण ज्ञात कीजिए। ठीक है ना? तो ये आपके लिए पूरा model paper है मेरे प्यारे बच्चों। अगर आपको वीडियो पसंद आते है तो चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।